The richest man in Babylon एक मशहूर और प्रभावशाली सेल्फ हेल्प और धन संपत्ति wealth-building की किताब है, जो जॉर्ज एस. क्लेसन ने 1926 में लिखी थी। ये किताब ऐसे व्यापारी और व्यक्ति के जीवन के अनुभवों पर आधारित है जो बेबिलोन के सबसे अमीर व्यक्ति बने थे। किताब में क्लेसन ने धन संपत्ति के लिए कुछ सिद्धांतों और उपायों का वर्णन किया है जो कोई भी आसानी से अपने जीवन में उतार सकते हैं। कहानी बेबिलोन के सबसे अमीर व्यक्ति Arkad की है, जो अपने समय के सबसे बड़े उपभोक्ताओं में से एक था। उसने अपनी संपत्ति कैसे बनाई और कैसे उसने दूसरों को भी अपने सिद्धांतों का ज्ञान बांटा, ये सब इस किताब में बताया गया है। ये किताब सात अनोखे सिद्धांतों, द Seven Cures और पांच नियमों, the Five Laws of Gold पर आधारित है, जिनका पालन करके कोई भी व्यक्ति अपने धन को बढ़ा सकता है और अमीर बन सकता है। पहला सिद्धांत, शुरुआत अपनी आमदनी का 10 प्रतिशत बचा कर करें। अपनी आमदनी का कम से कम 10 प्रतिशत हिस्सा बचाने की आदत डालें। यह आपके धन को धीरे धीरे बढ़ाने में मदद करेगी और आपको आर्थिक सुरक्षा भी प्रदान करेगी। अपने खर्चों को नियंत्रित करें। दूसरा सिद्धांत, अपने खर्चों पर काबू पाने की कोशिश करें। आवश्यक खर्चों के अलावा बिना जरूरत के खर्चों से बचें और धन की बचत करें। अपने पैसे को काम में लगाएं। तीसरा सिद्धांत, अपने पैसे को काम में लगाने के लिए समझदारी से निवेश करें। ऐसे निवेश पर ध्यान दें जो सुरक्षित हो और आपको अच्छा मुनाफा उम्मीद दे। धन संपत्ति के नियमों का ज्ञान प्राप्त करें। चौथा सिद्धांत, धन संपत्ति के नियमों और सिद्धांतों का ज्ञान प्राप्त करें। धन की प्रबंधन, निवेश और वृद्धि के बारे में सीखें और अपने धन को सही दिशा में बढ़ाएं। अपने घर का कर्ज जल्द से जल्द चुका दें। पांचवा सिद्धांत, जितनी जल्दी हो सके अपने घर का कर्ज चुका दें। यह आपको आर्थिक स्वतंत्रता और सुरक्षा प्रदान कर जाएगा। कर्ज से मुक्त होकर आप धन के नए स्रोतों को खोज सकते हैं। अपने लिए एक आय वर्धक उपाय ढूंढें। छठा सिद्धांत, एक स्थायी और सुरक्षित आय वर्धक उपाय ढूंढें। ऐसा काम या निवेश करें जो आपको लगातार आय प्रदान करे और आपके धन को बढ़ाने में मदद करे। अपने आप को शिक्षा प्रदान करें। सातवां सिद्धांत, हमेशा शिक्षा और ज्ञान की प्राप्ति में लगे रहें। अपने व्यवसाय या पेशे में विशेषज्ञ बनें और इससे आपकी आय में वृद्धि होगी। The richest man in Babylon के फाइव गोल्ड के नियम, the five laws of gold निम्नलिखित हैं। पहला नियम, गोल्ड आकर्षित होता है। Gold comes easily to those who save. धन बचाने वाले लोगों के पास धन आसानी से आता है। जो व्यक्ति आय का एक हिस्सा बचाते हैं, उनके पास धन बढ़ाने के अवसर होते हैं। दूसरा नियम, गोल्ड ज्ञानवान के पास जाता है। Gold goes to those who understand it. धन संपत्ति के नियमों और सिद्धांतों को समझने वाले लोगों के पास धन जाता है।
ज्ञान और समझ के बिना धन को संभालना और बढ़ाना मुश्किल होता है। तीसरा नियम, गोल्ड सुरक्षित जगह में रखें। Gold is a risky investment. धन संपत्ति के निवेश में हमेशा सुरक्षित निवेश करने की जरूरत होती है। गोल्ड ज़्यादा लाभदायक होता है, लेकिन इसमें ज़्यादा जोखिम भी होता है। चौथा नियम, गोल्ड बचाने से ही धन बढ़ता है। Gold increases when saved. धन को बढ़ाने के लिए सोने को बचाना बहुत जरूरी होता है। जो व्यक्ति अपने धन का एक हिस्सा सोने में निवेश करता है, उसके पास अधिक धन के निवेश करने के लिए अधिक संभावनाएं होती हैं। पांचवा नियम, गोल्ड आत्मिक शक्ति को बढ़ाता है। Gold brings success to those who love it. Gold का प्रेम करने वाले व्यक्ति को सफलता मिलती है। जो व्यक्ति सोने के मूल्य को समझता है और इसे बचाने वाला होता है, उसके लिए सोना सफलता लाता है। इस किताब में दिए गए सिद्धांतों और नियमों का पालन करके कोई भी व्यक्ति अमीर बन सकता है। ये किताब स्वतंत्र विचार करने, धन संचय करने, सुरक्षित निवेश करने और आर्थिक स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए महत्वपूर्ण सिद्धांत देती है।